नमस्कार, खबर खास TV में आप सभी का स्वागत है। मैं मुनीष ठाकुर। अभी आप मौजूद हैं हार गुणेन पंचायत के नकेहड़ गांव में। जी हाँ, यहाँ पे एक हादसा हुआ 18 जनवरी 2022 को। एक सुमपति देवी जो नाम की महिला थी, उनका देहांत हो गया। और ये दुखद खबर हम आपको खबर खास के माध्यम से बता रहे हैं। हम आपको बताना चाहते हैं, पीछे छोड़ गई सुमति देवी जो है वो अपने तीन छोटे बच्चे, नाबालिग बच्चे, और तीनों ही लड़के हैं। एक सबसे बड़ा लड़का जो है साहिल है, जिसकी उम्र महज अभी सत्रह वर्ष है, और पंकज जिसकी उम्र पंद्रह बरस, और अंकुश जिसकी अभी मात्र बारह वर्ष उम्र है। और ये बच्चे अभी हमारे साथ हैं। अभी इन बच्चों के ऊपर से माता पिता दोनों का साया उठ गया। दो साल पहले इनके पिताजी, जो इनके पिताजी हैं महेंद्र कुमार जी, उनकी भी मृत्यु हो गई थी। अभी ये बच्चे बिल्कुल अनाथ हैं। और अभी आप बिल्कुल सीधी तस्वीरें हमारे माध्यम से देख रहे हैं कि बच्चे यहाँ पे बैठे हैं, वो तीनों बेटे जो हैं यही हैं। अभी इनके सर से जो माता पिता दोनों का साया जो है उठ चुका है। और इसके साथ हमारे साथ अभी मौजूद हैं अभी जीवन ठाकुर जी। और अभी मैक्सिमम अभी हम देख रहे हैं कुछ दिनों से कि अभी आप दूसरी बार जीवन ठाकुर जी हमारे साथ लाइव जुड़े हैं। क्या कुछ अभी ये कर रहे हैं बच्चों के लिए, क्या कुछ इनका योगदान है और किस तरह से करते हैं, पूरी आपकी बातचीत करवाएंगे। तो अभी हम आपको सीधे ले चलते हैं जीवन ठाकुर जी से आपकी सीधी बात करवाते हैं। सर नमस्कार, आपका स्वागत है खबर खास TV में।
आपका बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि जैसा आपने कहा कि दूसरी बार जुड़े हैं, लेकिन मुझे लगता है कि आप एक साहसिक पत्रकारिता कर रहे हैं। मैं बार बार ये कह रहा हूँ। और हम काफ़ी पिछले समय से इस तरह से कोविड काल में भी बहुत हमारे JOGINDER NAGAR में इस तरह के हादसे हुए, बच्चे अनाथ हुए।
जी।
आज मुझे दुख है इस बात का कि लगभग दो महीने इस परिवार के साथ हादसा हुए हो, हो गए हैं, लेकिन सरकार ने अभी तक कोई सुध नहीं ली है। और जब मुझे पता चला कि अभी तक सरकार की तरफ से कोई ऐसा मदद इनको नहीं मिली है, तो मैंने अपनी संस्था एक पहल माउंटेन सेवा समिति, क्योंकि बहुत सारे लोग जिस आपके चैनल के माध्यम से मेरे कुछ सहपाठी, कुछ आर्मी में हैं, पैरामिलिट्री फोर्सेस में ऑफिसर्स हैं, आर्मी में यहीं एक सुरेश जी, नरेंद्र जी, वो कहीं सीमा से देख रहे थे। तो क्योंकि मुझे याद है कि जो आज ये परिवार जिस घर में मैं बैठा हूँ, चालीस साल पहले मेरा घर इसी तरह का घर था। तो मैंने हमने एक परिवार की मदद करनी चाहिए तो देखा कि ये कैसे ये मदद हो सकती है। लेकिन जिनका मैं ये नाम बता रहा हूँ, हमारे कुछ सहपाठी सहपाठी भी हैं, वो लोग जब उन्होंने एक हमारा ये वीडियो देखा तो उसके बाद उन्होंने मदद की। एक परिवार के बाद आज हम सोलह सत्रह परिवार को मदद कर रहे हैं और उन सब लोगों के सहयोग से। और ऐसा घर जब मेरा था तो मुझे वो याद है, तो आज हमारा ये सौभाग्य है, परमात्मा ने इस सुंदर ज़िंदगी में हमें ये मौका दिया है कि इस तरह के जो ज़रूरतमंद लोग हैं उनकी मदद करें। तो मैंने अभी ये बताया कि ये जो बच्चे हैं इनकी फ़ीस का खर्चा और इन बच्चों का जो डिपो से राशन आता है, मैंने अभी टेलीफोन करके मैं हमेशा डिपो होल्डर को बता देता हूँ कि ये राशन लेंगे और वहाँ से इनको जो है राशन मिलेगा, पैसे नहीं देंगे।
जी।
तो इस तरीके से हम मदद कर रहे हैं। लेकिन मैं आपके चैनल के माध्यम से फिर ये कहना चाहता हूँ कि ये बहुत थोड़ी मदद है, इससे जो मैं कर रहा हूँ इससे, क्योंकि इच्छा है कि और ज़्यादा करें, लेकिन अपनी पॉकेट दे करके मैं ये चाह रहा हूँ कि मिनिमम सहायता, मैं बहुत कम सहायता ये कर रहा हूँ जो मैं कर रहा हूँ या हमारी संस्था कर रही है।
जी।
तो जो देख रहे हैं, मैं चाहता हूँ कि बहुत सारे ऐसे नीडी लोग हैं, उनकी मदद के लिए आप लोग भी आगे आएँ और हमारी इस संस्था के माध्यम से अगर नहीं करना चाहते तो सीधा मेरे से फ़ोन करें, सीधा इस परिवार का परिवार की मदद करें। हम ये कह सकते हैं कि क्या इन पर, इस परिवार को ज़रूरत है। और आज हमने जो मदर टेरेसा के तहत अब आंगनबाड़ी जो बहुत अच्छे कार्यकर्ता हैं इनको बुलाया, ये दो मिनट में यहाँ पहुँचे। इन्होंने भी पीछे भी जब इनके बच्चों के पिता की मृत्यु हुई थी तब इन्होंने फॉर्म भरे थे, मिली। लेकिन ये मदर जब एक्सपायर हुए तो इस वजह से थोड़ा सा इनका डिले हुआ, तो इन्होंने वो मदर टेरेसा के तहत और एक जो परिवार का मुखिया, जो बीपीएल परिवार का मुखिया होता है, उनको जो है 90 डेज़ के अंदर जो है वो अप्लाई करना पड़ता है, वो 20-25 हज़ार की मदद मिलती है। वो फॉर्म भी आज हमने भर करके अब ये पंचायत को पहुंचा दिया।
और हम मैं चाहूँगा आपको कि ये थोड़ा सा इनका घर भी बताएं, मकान किस तरह से ये अपना जीवन यापन यहाँ पे कर रहे हैं। छोटे बच्चे हैं और इनकी अभी जो दादी माँ है ये इनकी अभी परवरिश कर रही है, देख रेख ये करते हैं। तो इनके भी जो दादाजी थे उनकी मृत्यु भी दस ग्यारह साल लगभग पहले हो चुकी है। तो किस तरह से ये अपना जीवन यापन यहाँ पे करते हैं, बच्चे छोटे हैं और किस तरह से अपने भविष्य को संवारेंगे, तो कहीं ना कहीं आप लोगों का सहयोग भी बहुत ही मायने रखता है। आप लोग भी आगे आएँ और जो जो लोग इस कार्य को, इस कार्य को करने का अंजाम दे रहे हैं, जैसे कि हमारे साथ जीवन ठाकुर जी जुड़े हैं, बहुत ही बेहतरीन कार्य ये कर रहे हैं। गरीबों से उनका हक दिलाना और उनके लिए कुछ अच्छा प्रयास करना, ये एक बहुत ही समाज के लिए बहुत ही एक अच्छा मैसेज है। अभी आ, होली का त्यौहार जैसे ही कल से शुरू है, तो हमारी सभी दर्शकों को हमारी ओर से, हमारी टीम की ओर से होली की हार्दिक शुभकामनाएं। इसके साथ मैं ये चाहता हूँ, कहीं खुशी है तो कहीं गम है, और इस परिवार को एक उम्मीद है आप सभी से, इस परिवार की मदद करें, आपसे संभव हो पाए। दादी जी हैं वो हमारे साथ हैं, क्या कुछ कहना चाहते हैं आप प्रशासन, शासन से और लोगों से?
हो जी मैं तो क्या भाई बीमार रहंदी ना बाल तो भाई बच्चे री थोड़ी पूरी भाई कद भाई मस्त जी कद करी सकदे भाई वो भाई कद सकार हाँ जी।
जी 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 जी।
जी, बहुत बढ़िया। इन्होंने कहा कि सरकार से अपील की है और आप लोगों से भी हमारी विनती है, जो इस परिवार की और इन लोगों की मदद करना चाहते हैं वो ज़रूर आगे आएँ और इस परिवार को आपकी मदद की ज़रूरत है तो आप बढ़ चढ़ कर इस परिवार की बहुत ही बढ़िया पहल है समाज के लिए, एक असली समाज सेवा हम इसे कह सकते हैं।
तो एक मदद करें।
तो यदि आप भी इस परिवार की और इन बच्चों की कोई भी सहायता करना चाहें तो आप ज़रूर आगे आएँ और इनकी सहायता करें, क्योंकि ये बच्चे देखिए अभी छोटे बच्चे हैं और कल कल को हम चाहते हैं कि इनका भविष्य एक अंधकारमय ना होकर एक उज्जवल भविष्य की ओर ये बढ़े। इसी के साथ खबर खास की ओर से मनीष ठाकुर की रिपोर्ट।